आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ वेस्ट बंगाल बोर्ड के क्लास 11 के सभी स्टूडेंट के लिए। तो जो भी क्लास 11 के स्टूडेंट जुड़े हैं चैनल पर, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि कल आने वाले हिंदी के एग्जाम में जो Important Question है उन्हीं का डिस्कशन हमारे वीडियो पर किया जा रहा है। चैनल पर कई सारे वीडियो हैं, जाकर देख लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि क्लास ट्वेल्व की भी तैयारी हमारे चैनल पर आप लोगों के लिए कराई जाएगी। तो आज़ादी की नींद जो आपका एकांकी है, आज़ादी की नींद एकांकी का उद्देश्य लिखना है, ठीक है। मान लीजिए एग्जाम में आज़ादी की नींद एकांकी से जुड़ा कोई भी प्रश्न आएगा, आंसर में यही लिखिएगा। यह एकांकी भुवनेश्वर प्रसाद जी के द्वारा लिखा गया है। इस एकांकी में भारत की आज़ादी की पूर्व संध्या यानी भारत की आज़ादी वाली शाम को मुख्य विषय क्या था, इसी विषय को बनाया गया है कि उसी शाम का वर्णन है। इस एकांकी में ईमानदार बातून, एक पेशेवर नेता, एक कवि के विचारों के माध्यम से यह दिखलाने का प्रयास किया गया है कि आज़ादी की जो नींद हमें उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में नसीब हुई थी, हम आज भी उसी नींद में ज-, से जग नहीं पाए हैं। इस एकांकी का मुख्य उद्देश्य यह है कि आज़ादी के मोह भंग की स्थिति को दिखाना। आज़ादी मिलने से पहले जिस आज़ादी के सपने हम लोग देखते थे, वह आज़ादी दिल्ली से तो चली, लेकिन आम आदमी तक, आम आदमी तक, साधारण वर्ग तक यह नहीं पहुंच पाई है। आज आम आदमी यही सोच रहा है कि आज़ादी किस तरह की होती है। इस एकांकी में लेखक ने लोगों की आज़ादी को नींद से जगाने की कोशिश की है, ताकि लोग अपने यहाँ के सरकारों, उनके द्वारा किए गए भ्रष्टाचारों, महंगाई, गरीबी एवं बेरोजगारी आदि का विरोध कर सके। यानी आज़ादी के नींद कहानी में बताया गया है कि हम लोग आज भी आज़ादी के नींद में ही सोए हुए हैं और हम लोग इससे जाग नहीं पाए हैं। देश का आम आदमी आज भी गुलाम है। ठीक है, उम्मीद है समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल पे उपलब्ध सभी वीडियो को देख लीजिएगा। धन्यवाद।